नमस्कार, लीड इंडिया पब्लिशर्स एसोसिएशन में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। अगर आप youtube या website के माध्यम से पत्रकारिता करते हैं तो ये खबर आपके लिए ज़रूरी है। कोविड 19 के प्रकोप को ध्यान में रखते हुए कई जिलों में डीएम और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स ने आदेश जारी किए हैं कि केवल registered media ही कवरेज करने के लिए अलाउड है। हालांकि ये आदेश हर जगह के लिए नहीं है, ये खासकर rajasthan के कुछ जिलों में ये आदेश आया है। इन जिलों के डीएम और डीसी ने आदेश दिया है कि अपंजीकृत social media प्लेटफॉर्म्स खबर का प्रसारण नहीं कर सकते। यदि आदेश की अवहेलना होती है तो एक वर्ष का कारावास और जुर्माने का प्रावधान है। पहले हम आपको पूरी खबर बता देते हैं। कोटा और धौलपुर के डीएम ने कोविड 19 की महामारी घोषित किए जाने के बाद social media, YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn, WhatsApp, Twitter इन सब के न्यूज़ प्रसारण पर रोक लगा दी है। आदेश में कहा गया है कि समाचार प्रकाशित करने या डिबेट प्रसारित करने के लिए सूचना एवं जनसंपर्क विभाग तथा सूचना प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार से अनुमति लेना अनिवार्य होता है, लेकिन social media से जुड़े लोग इन विभागों से अनुमति लिए बिना यह काम कर रहे हैं। उनके द्वारा किसी प्रकार का पंजीकरण न कराने पर उनके द्वारा गैर सत्यापित और भ्रामक समाचारों का प्रकाशन संभावित रहता है। मेरी जानकारी में आया है कि कतिपय व्यक्तियों द्वारा YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn, WhatsApp, Twitter, Telegram इन सब पर भ्रामक और गैर सत्यापित तथ्यों को प्रकाशित किया जा रहा है। इसके बाद इन जिलों में सभी social media प्लेटफॉर्म्स का उपयोग media के रूप में अगले आदेश तक रोका गया है। लेकिन इसी खबर में आपके लिए जवाब भी छुपा हुआ है। पहली बात, डीसी साहब का कहना और उनकी चिंता एकदम सही है। ये बात सच है कि बहुत सारे social media प्लेटफॉर्म का जो प्रयोग हो रहा है वो media के नाम पर मिसयूज़ हो रहा है, लेकिन इनमें वो लोग पिस जा रहे हैं जो इन प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से गंभीर पत्रकारिता कर रहे हैं। तो उनके लिए कुछ कानूनी उपाय हैं। आइए समझते हैं कि आप कैसे अपने इस प्लेटफॉर्म को ठीक तरीके से यूज़ कर सकते हैं ताकि आप किसी आदेश का उल्लंघन भी ना करें। पहला, डीएम द्वारा कहा गया कि social media ने कहीं से भी समाचार प्रसारण की अनुमति नहीं ली है। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि हर social media प्लेटफॉर्म media की तरह यूज़ नहीं किया जा सकता। जैसे आप YouTube, Facebook page, Instagram, LinkedIn, WhatsApp, Twitter, Telegram इन सब पर अपनी राय और विचार तो व्यक्त कर सकते हैं, लेकिन समाचार प्रसारण नहीं कर सकते। इन सब माध्यमों का किसी भी रूप में रजिस्ट्रेशन नहीं किया जा सकता। यहाँ हम youtube की बात नहीं करेंगे। youtube का जो है फर्म बना के लोग रजिस्ट्रेशन उद्योग आधार में करा रहे हैं, जो कि सही है। और इसके साथ ही आप website भी बना सकते हैं। आगे हम आपको बताते हैं कि आप अपने इस प्लेटफॉर्म को कैसे कानूनी रूप से पुख्ता करें। सबसे पहले आप लोगों ने ये समझ लिया कि social media प्लेटफॉर्म जैसे लिंक्डइन वगैरह हमने बताए, उनको छोड़ दीजिए। दो माध्यम है, website और youtube. इसको सबसे पहले आप एक फर्म या कंपनी की तरह बनाएं और उसे उद्योग आधार में रजिस्टर्ड कराएं। इसका रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आप डीएम और अपने जिला सूचना कार्यालय में इसकी सूचना दें। यदि वो आपको कहें कि आप social media हैं तो आप अपने पक्ष में ये तर्क रखें। भारत सरकार उद्योग आधार के माध्यम से website को समाचार देने के लिए रजिस्टर्ड करती है। वहाँ बाकायदा इसकी कैटेगरी मेंशन की गई है। दूसरी बात, केंद्र सरकार राज्य और जिला स्तर पर वेब माध्यमों को सरकारी विज्ञापन देने के लिए सूचीबद्ध भी करती है। साथ ही वेब माध्यमों के पत्रकारों को मान्यता भी देती है। इसके सपोर्ट में आप PIB का रेफरेंस दे सकते हैं, जो आपको साइड स्क्रीन पर नज़र भी आ रहा होगा। PIB पर इस संबंध में नियम और शर्तें मेंशन हैं। PIB पर मौजूद पत्रकार कल्याण योजना में वेब माध्यमों के पत्रकारों को भी इस योजना में शामिल करने की बात कही गई है। लेकिन हाँ, एक बात ये भी सच है कि फील्ड में कवरेज वही कर सकते हैं जिनके पास प्रेस आई कार्ड हो, और प्रेस आई कार्ड केवल registered media के संपादक ही जारी कर सकते हैं। क्योंकि आप एक कंपनी है जो कि उद्योग आधार में रजिस्टर्ड है, तो आप खबरों को दे तो सकते हैं, ये अधिकार आपका है कि खबर आप दे सकें, लेकिन खबर को कवर करने के लिए आपको कहीं ना कहीं से रजिस्टर्ड होना होगा, या फिर आपको एज ए media रजिस्टर्ड होना होगा ख़ासतौर से, या फिर आप किसी registered media के साथ टाई अप कर सकते हैं। media register होने के लिए आपको अपना समाचार पत्र कर, रजिस्टर कराना होगा, जो कि आरएनआई से होता है। इस संबंध में हमने पहले भी कई वीडियोस डाले हुए हैं, अगर आपको पूरी जानकारी लेना हो तो आप हमारे वो वीडियोस देख सकते हैं, या फिर आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। इसके लिए पहले आप इस पूरी सूचना को समझ लें, उन वीडियोस को देख के समझ लें कि social media क्या है, उद्योग आधार में website या youtube को कैसे आप अपना एक फर्म बना के रजिस्टर कर सकते हैं, कैसे काम कर सकते हैं। उसके बाद यदि आपको अपना अखबार रजिस्टर्ड कराना है तो उसके संबंध में आप हमसे कॉल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको लीड इंडिया के साथ मीडिया टाई अप करना है ताकि आप प्रेस आई कार्ड इशू कर सकें तो वो भी आप कर सकते हैं। तो ये इस संबंध में कुछ जानकारी थी। काफ़ी लोगों को ये भ्रम हो रहा था, परेशानी हो रही है, लोग अभी फ़िलहाल काम नहीं कर पा रहे हैं। ये rajasthan के साथ तो ख़ास तौर से हुआ है, वो वेब पत्रकार काम नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको अपने सबसे पहले ये काम करना चाहिए कि अपना जो भी उन्होंने एमएसएमई यानी उद्योग आधार का रजिस्ट्रेशन करा रखा है, उसको अपने जिला सूचना कार्यालय में जाके दिखाएं और बताएं कि हम लोग एक जिम्मेदारी के साथ ये खबरें देने का काम कर रहे हैं, सही रूप से काम कर रहे हैं। यदि वो अलाउड करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप अपना काम आगे जारी रख सकते हैं। और साथ ही हम ये भी कहेंगे कि इस महामारी में किसी भी प्रकार के नियम का उल्लंघन ना करें, ये आपके और हमारे लिए बहुत ज़रूरी है।